नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मुकेश और आप देख रहे हैं MSTechTalks। जैसा कि आप सभी को पता है, आए दिन हमारे फ़ोन के ऊपर बहुत सारे फर्जी कॉल या फ्रॉड कॉल आते हैं, जिनके ज़रिए ठगी के मामले भी सामने आते हैं, फिशिंग के मामले भी सामने आते हैं और ऐसे लोगों को ट्रैक कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि वो जो सिम इस्तेमाल करते हैं वो सिम किसी फर्जी आईडी के आधार पर उन्होंने अलॉट करवा के रखी होती है। यानी जिस नंबर से आपको कॉल आता है वो नंबर किसी नकली आईडी से लिया गया होता है। तो ऐसे में आपके लिए ट्रैक कर पाना मुश्किल होता है कि ये कॉल कहाँ से आया था और किस व्यक्ति ने किया था। साथ ही साथ पुलिस के लिए भी ये काफ़ी मुश्किल होता है कि ये कॉल कहाँ से आया था और इसीलिए फ्रॉड और जालसाजी के मामले दिन प्रतिदिन बढ़ते ही चले जाते हैं। इन सब की रोकथाम के लिए DOT यानी department of telecom ने एक ऐसी वेबसाइट लॉन्च की है। इस वेबसाइट पर लॉगिन करने के बाद आप इजीली ट्रैक कर सकते हो कि आपकी आईडी से कितनी सिम अलॉट की गई हैं और फिलहाल कितनी सिम एक्टिव हैं। और यदि आपको लगता है कोई ऐसा नंबर है जो आपके पास में नहीं है फिर भी अभी एक्टिव है और कोई दूसरा उसका इस्तेमाल कर रहा है जो कि अननोन है, तो आप वहीं से इसकी रिपोर्ट कर सकते हैं और उसके बाद में रिपोर्ट को ट्रैक भी किया जा सकता है। जैसा कि आप सभी को पता है, एक आईडी पर नौ से ज़्यादा सिम अलॉट नहीं की जा सकती, यानी मैक्सिमम नाइन सिम ही अलॉट की जा सकती हैं। इस वेबसाइट के जरिए तीन तरह के काम किए जा सकते हैं। यदि किसी की आईडी से नौ से ज़्यादा सिम अलॉट की गई हैं तो ये वेबसाइट उनको एसएमएस के माध्यम से सूचित करती है। दूसरा, सब्सक्राइबर खुद इस वेबसाइट के ऊपर लॉगिन करके चेक कर सकता है कि कहीं उसकी आईडी से नौ से ज़्यादा सिम अलॉट तो नहीं की गई है, और यदि की गई है तो वो सब्सक्राइबर वहीं से ज़रूरी एक्शन ले सकता है। इसके अलावा तीसरा काम ये किया जा सकता है कि जो भी रिपोर्ट आपने की है उस रिपोर्ट को वहां पर ट्रैक भी किया जा सकता है। तो आइए देखते हैं ये वेबसाइट किस तरह से काम करती है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये वेबसाइट है टेफकोफ नाम से, यानी telecom analytics for fraud management and consumer protection. ये इसका वेब एड्रेस आप देख सकते हैं। मैं इस लिंक को डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूंगा और पिन कमेंट में भी मेंशन कर दूंगा, वहां से जाकर के भी आप इस वेबसाइट के ऊपर विजिट कर सकते हैं। बड़ा ही सिंपल सा इसका इंटरफेस है। नीचे इसके बारे में कुछ लिखा हुआ है, ये यहाँ पर तीनों बातें लिखी गई हैं। यहाँ पर आपको अपना वो नंबर डालना है जो आपकी आईडी से अलॉट किया गया है और इसके बाद में आपके मोबाइल के ऊपर एक ओटीपी आएगा जिसके माध्यम से आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। जैसा कि मैं यहाँ पर अपना नंबर डाल रहा हूँ और इसके बाद में रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करना है और जो ओटीपी आपको अपने मोबाइल नंबर पर रिसीव होता है वो ओटीपी यहाँ पर डालना है और इसके बाद वैलिडेट पर क्लिक करना है। तो यहाँ लॉगिन करने के बाद में आप देख पाएंगे जितनी भी सिम आपकी आईडी से एक्टिव है या आपकी आईडी पर अलॉट की गई है वो सभी दिखाई दे रही हैं और साथ ही प्रत्येक नंबर के नीचे कॉल टू एक्शन का बटन दिया गया है। जैसा कि यहाँ पर लिखा है this is not my number. यदि ये आपका नंबर नहीं है, यानी कोई फर्जी व्यक्ति इसको यूज़ कर रहा है, तो आप यहाँ पर क्लिक करके इसकी रिपोर्ट कर सकते हैं। नीचे रिपोर्ट का बटन भी दिया गया है और यहाँ दूसरा ऑप्शन दिखाई दे रहा है this is my number not required, यानी ये आपका नंबर है लेकिन इसकी आवश्यकता आपको नहीं है, तो भी आप यहाँ से इसको ब्लॉक कर सकते हैं या रिपोर्ट कर सकते हैं। इसके बाद में जो भी आपको ट्रैकिंग का नंबर मिलेगा उसको यहाँ पर डालते हुए आप इसको ट्रैक कर सकते हैं। तो बड़ा ही सिंपल सा इंटरफेस है और काफ़ी अच्छी सुविधा DOT के द्वारा यहाँ पर दी गई है, जिसके माध्यम से फ्रॉड को रोकने में काफ़ी मदद मिलने वाली है। तो इस तरह से अब आप चेक करके देख सकते हैं कि कहीं आपके नाम से, आपकी आईडी से किसी दूसरे ने सिम अलॉट तो नहीं करवा रखी है और आप उसकी रिपोर्ट भी कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, लाइक करने के साथ साथ चैनल को SBSCRIBE भी कर दीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।